हम होम मेकर्स की लाइफ इतनी भी इजी नहीं होती है जितना कि बाकी लोग समझते हैं। 24 घंटे का एक एक मिनट हमारा शेड्यूल रहता है और दिमाग में कुछ ना कुछ हमेशा ही चलते रहता है। वेल, मैं भी आप ही की तरह एक होम मेकर हूँ, समझ सकती हूँ आपकी हर एक प्रॉब्लम। इसलिए अपनी लाइफ में कुछ ऐसे hacks को हमेशा ट्राई करती हूँ जिससे मेरा काम कम हो जाता है और वो चीज़ झटपट हो जाती है। और उन्हीं चीज़ों में एक आदत मैं घर के हर कॉर्नर के लिए अप्लाई करती हूँ कि जब भी कोई चीज़ मुझे बिगड़ा हुआ नज़र आता है, अनऑर्गेनाइज नज़र आता है, तो उसे मैं वहीं पर सही करना सही समझती हूँ। जैसे कि अभी फेस्टिवल सीज़न में मैंने बहुत सारे आर्ट एंड क्राफ्ट की चीज़ों को बनाया था, इसलिए मेरे क्राफ्ट वाले एरिया काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया था। जल्दबाजी रहती है, कभी कभी कोई चीज़ मिल नहीं रहती है, तो इसलिए यहाँ की ऑर्गेनाइजेशन कम्प्लीटली डिस्टर्ब हो चुकी है और ये बहुत ही गंदा लग रहा है। और ये चीज़ें और ज़्यादा नहीं बिगड़े इसलिए यहाँ पर मैं इसे सही कर रही हूँ, वरना क्या होगा कि चीज़ें और ज़्यादा बिगड़ जाएगी, मुझे एक्स्ट्रा इस चीज़ के लिए अलग से टाइम निकालना पड़ेगा, अलग से दिन डिसाइड करना होगा कि कब वो दिन आएगा, कब मैं इन सारी चीज़ों को ठीक करूँगी। और जब तक वो दिन आएगा नहीं तब तक मेरे दिमाग में हमेशा ही ये चीज़ चलती रहेगी। I think ये प्रॉब्लम हम गृहिणी के साथ एक कॉमन है। इसलिए जब भी आपको घर का कोई भी कॉर्नर डिस्टर्ब दिखे, मेसी दिखे, उसे आप एज सुन एज पॉसिबल सही कर ले। वो चीज़ को करने में आपको वहाँ पर मात्र दो से पाँच मिनट का समय लगेगा, लेकिन अगर आप उस चीज़ को छोड़ दीजिएगा तो वही काम आपके लिए घंटों का बन जाएगा। एंड ये वाली आदत मैं अपने घर के हर सेक्शन के लिए अप्लाई करती हूँ, चाहे वो मेरा ड्रेसिंग टेबल का एरिया हो, चाहे वो मेरे क्राफ्ट का एरिया हो, चाहे वो मेरे पूजा घर का एरिया हो। तो बात को बिगड़ने से पहले ही आप संभाल लें तो बात दूर तक नहीं बिगड़ेगी। उसके बाद मुझे दिखा है कि मेरे हॉर्लिक्स का ये वाला पैकेट पूरी तरीके से जम गया था, क्योंकि इसे मैंने सही तरीके से स्टोर नहीं किया था। इसे स्टोर करने का सबसे इजी सोल्यूशन ये है कि आपकी ये जो ढेले हो गए हैं उन्हें आप एक बेलन से या कोई भी भारी सामान से इस तरह से क्रैक कर ले। आप चाहे तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी चला सकते हैं और उसे आप एक एयर टाइट कंटेनर में डाल के इसे आप फ्रिज में स्टोर करें। यस, फ्रिज में स्टोर करने से क्या होगा कि इस पर कभी भी ढेले नहीं पड़ेंगे, ना ही आपका हॉर्लिक्स हो गया, कॉम्प्लान हो गया, पीडियाश्योर हो गया, वो ख़राब होगा। कभी कभी क्या होता है कि मिक्सर ग्राइंडर में कोई चीज़ पीस लिया और उसकी बदबू हमेशा ही आपके ग्राइंडर के जार में बनी रहती है, चाहे आप इन्हें कितनी भी अच्छी तरह से क्यों ना वॉश करें। इस तरह की बदबू को दूर भगाने का सबसे इजी तरीका ये है कि आप इसमें सबसे पहले डाल दें नमक। नमक डालने के बाद आप इसमें डालें डिटर्जेंट। यस, ड्राई डिटर्जेंट का आप यहाँ पर यूज़ करें। उसके बाद आप इसमें डाल दें baking soda. Yes, baking soda डालने से सारी जो बदबू होती है वो दूर हो जाएगी। और बस आप इसे मिक्सर ग्राइंडर में पाँच सेकेंड के लिए ऑन कर ले।
सारे सारे गंदगी बदबू बहुत ही ईजिली बाहर हो जाएंगे और ना ही कोई एफर्ट लगाना पड़ेगा। ये देखिए इस कितना ज़्यादा इसमें साइन आ चुकी है। नमक मैंने इसलिए डाला था क्योंकि इससे की जो ब्लेड की शार्पनेस हो वो बरकरार रहे और वो थोड़ी सी शार्प भी हो जाए, इसलिए इस तरह से अपने मिक्सर ग्राइंडर को वीक में एक बार ज़रूर साफ करें। कल मैं अपनी फ्रेंड के घर गई थी तो देखा कि उसके घर में बहुत सारे कड़ी पत्ते के पौधे लगे हुए थे, तो कुछ कड़ी पत्ते को तोड़ लिया था और उसे मैं सही तरीके से स्टोर करूंगी ताकि ये ख़राब ना हो। एक टिश्यू पेपर लिया है, इसे दो टुकड़ों में कट कर लिया है। अब एक मैं यहाँ पर कंटेनर लूँगी, सबसे नीचे के लेयर में एक टिश्यू पेपर रखेंगे, उसके बाद कड़ी पत्ते को हम इस तरह से इसमें डाल देंगे। ध्यान रखें कि आप कड़ी पत्ते को अच्छी तरह से पहले वॉश कर लें और इसे ड्राई कर लें, उसके बाद ही आप इसे स्टोर करें। इस तरीके के हैक आप धनिया पत्ती के लिए ट्राई कर सकते हैं, आप पुदीने के पत्ते के लिए ट्राई कर सकते हैं, या आप पालक या साग के लिए भी ट्राई करके रख सकते हैं। और ऊपर में एक और लेयर इस टिश्यू पेपर का मैं लगाऊंगी ताकि ये कड़ी पत्ते कभी भी ख़राब ना हो सके। बस आप इसे फ्रिज में स्टोर करें और लंबे दिनों तक आप इन चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। तो हो चुका है रात का समय, मैंने यहाँ पर कद्दू भी फ्रिज से निकाला, साथ ही देखा तो कद्दू यानी लौकी का जो अपर पोर्शन है वो काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो चुका है, क्योंकि इसे भी मैंने सही तरीके से नहीं रखा था। बचे हुए कद्दू और लौकी को स्टोर करने का सबसे इजी तरीका ये है कि आप यहाँ पर कोई एल्युमिनियम फॉइल ले लें और इसके अपर पोर्शन को आप इस तरह से रैप करके रखें। उसके बाद ना तो ये ड्राई होंगे और आपके कद्दू या लौकी लंबे दिनों तक फ्रेश रहेंगे और ना ही कोई वेस्टेज होगा। एंड यस, इस कड़ी पत्ते का जो ये डंठल निकला है उसे आप सन ड्राई करके इसे एज ए टूथपिक यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीका है। अभी मैं जब रिसेंटली शॉपिंग करने गई थी आ, तो आलू इस तरह के पैकेट में मुझे मिले थे। या कभी हम जब फ्रूट्स लाते हैं तो इस तरह की छोटी-छोटी बोरी में वो मिलते हैं, काफ़ी ज़्यादा क्यूट लगते हैं। इस तरह की चीज़ों का यूज़ आप अपने नॉन स्टिक तवे को क्लीन करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। नॉन स्टिक तवे में क्या होता है कि हम हार्ड स्क्रबर का यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि उसकी कोटिंग हट जाएगी। इसलिए जब भी कोई चीज़ में आपको इस तरह की पैकेजिंग नज़र आए तो उसे आप फेंकने के बजाय आप उससे अपने नॉन स्टिक तवे, कढ़ाई को क्लीन करें, वो बहुत ही जल्दी साफ़ हो जाएंगे और आपकी कोई भी चीज़ों की बर्बादी नहीं होगी। अगर आपकी डाइनिंग टेबल इस तरह और उसके नीचे के पैर में अक्सर ही आपको आवाज़ देखने मिलती होगी, या जब आप उसे पलट के देखते हैं तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपको स्क्रैच देखने को मिलता होगा। तो इन सारी चीज़ों के लिए मैं पैसों को खर्च करना बिल्कुल सही नहीं समझती हूँ। घर में पड़े हुए वेस्ट आइटम से भी आप अपने सामानों, अपने फर्नीचर की बहुत ही अच्छी तरह से देखभाल कर सकते हैं। कि मैंने यहाँ पर लिया है इस तरह का हैंड ग्लव्स जो ख़राब हो चुका था, ख़राब हो गया तो मैंने इसे फेंकने के बजाय इसके जो फिंगर होते हैं उसे मैंने कट कर लिया और इसके फिंगर को ठीक अपने डाइनिंग टेबल के पैर के नीचे एज ए ग्रिप लगाऊंगी। ना तो अब इसमें स्क्रैच पड़ेंगे, ना तो ये आवाज़ करेगा और आपके हर फर्नीचर बहुत ही ज़्यादा ही लॉन्ग लास्टिंग रहेंगे।
हम गृहिणी की एक और बड़ी प्रॉब्लम ये भी होती है कि हम जब बालों में या सर पे तेल लगा के रात में सोते हैं तो पिलो कवर में उस तरह के तेल के दाग हमेशा ही देखने को मिलते होंगे, जो काफ़ी ज़्यादा भद्दे लगते हैं और हमारा पिलो कवर पूरी तरह से ख़राब हो जाता है। इसकी क्लीनिंग नॉर्मल तरीके से जब हम करते हैं तो ये बिल्कुल भी नहीं जाते हैं और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा गंदे लगते हैं। तो, तो इसे साफ़ करने से पहले मैंने जो काम लिया था, यानी अपने बेडशीट वगैरह को चेंज करना, पिलो कवर को चेंज करना, उन सारी चीज़ों को यहाँ पर मैं पहले कंप्लीट करूँगी, बाद में जो पिलो कवर बिगड़ गया है उसे साफ़ करूँगी। तो यहाँ पर मैंने बेडरूम के सारे बेडशीट वगैरह चेंज कर लिए, पिलो कवर को भी चेंज कर दिया है। अब आ गई हूँ मैं उस पिलो कवर को सही करने के लिए। तो सिंपल से इसे मैंने अपने काउंटर टॉप में ले लिया है और जहाँ भी आपको पिलो कवर में तेल वगैरह के दाग देखने को मिले वहाँ पर आप इस तरह के कोई भी पाउडर को अच्छी तरह से स्प्रेड कर ले, हाथों से चारों तरफ मिला दे तो क्या होगा कि पाउडर तेल को एब्जॉर्ब कर लेगा और इसकी क्लीनिंग बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाएगी। अब यहाँ पर मैंने लिया है विनेगर। विनेगर इसलिए डाला है क्योंकि सारे बैक्टीरिया वगैरह यहाँ से हट जाए और इसे सही तरीके से यूज़ करने के लिए इसे मैंने एक स्प्रे बॉटल में ट्रांसफ़र कर लिया है। स्प्रे बॉटल से इसे स्प्रे करेंगे तो ये इवनली सारी जगह पे स्प्रे भी होगा और कम विनेगर में ही मेरा काम भी बन जाएगा। स्प्रे करने के बाद क्या होगा कि हल्के हाथों से इसे रब कर लेंगे, पिलो कवर को हम नॉर्मल तरीके से वॉश कर लेंगे। बिल्कुल बिल्कुल साफ और क्लीन पिलो कवर आपको वापस से मिल जाएगा और अब फिर से आप अपने बेडशीट में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा रबर बैंड इस तरह के हैं और आपको हमेशा प्रॉब्लम रहती है कि ये एक दूसरे से चिपक जाते हैं, तो इसके लिए सबसे इजी हैक ये है कि, कि आप इसे स्टोर करने से पहले इसमें थोड़ा सा पाउडर का यूज़ करें ताकि ये बिल्कुल भी आपस में चिपके नहीं, ना तो ये ख़राब हो और ना ही आपके पैसों की वेस्टेज हो। इस तरह के हैक को फॉलो करके आप अपने बहुत सारे पैसों की सेविंग कर सकते हैं, अपने काम को आसान कर सकते हैं और अपनी लाइफ को फुल्ली इंजॉय कर सकते हैं। मैंने इस रबर बैंड में एक पाउडर की कोटिंग कर दी है और बस इसे हैंग कर देंगे। अगर आपको मेरे ये सारे आइडियाज़ पसंद आए हो तो जाते जाते इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाएं।